आज देख रही है MNS News, सच ज़रूरी देख रही है नमस्कार मैं अकसा वही दमसारी और आप देख रहे हैं MNS News आज देखते हैं आज की खास ख़़वरे तेज रफ़टा ट्रक ड्राइवर तोड़ कर पलटा पलबर में बना आपका गोला जिन्दा जला शक्स हनुमान गर जिले के पीली बंगा इलाके में तेज रफ़टा ट्रक ड्राइवर तोड़ते हुए बीच सड़क पर पलड़ गया ट्रक के पलटते ही उसमें भी शन आग लग गई जिस कारण अंदर बैटे एक खलासी की जल कर मौत हो गई वहीं पुलिस ने ट्रक ड्राइवर को बचा लिया है लेकिन उसकी हालत अभी भी गंबीर बताई जा रही है राजस्तान के हनुमानगर जिले में तेजरफता ट्रक बीच रास्ते में ही पलट गया और उसमें अचानक से आग लग गई इस आजसे में ट्रक में बैठे खलासी की जल कर मौत हो गई लेकिन पुलिस की सतरकता से ट्रक ड्राइवर को बचा लिया गया है गटना पीली बंगा कस्वे की है पुलिस के अनुसार ट्रक ड्राइवर काफी निश्य में था वसूरत गड की तरफ जा रहा था तब ही अमर पुरा रेलवे फाटक के पास ट्रक अनियंतर होकर डिवाइडर को तोड़ते हुए पलट गया जैसे ही ट्रक पलटाउस में आग लग गई ट्रक के अंदर ड्राइवर और खलासी बैटे हुए थे आग इतिनी भीशन थी कि अंदर बैटे खलासी की जिंदा जलकर ही मौत हो गई वहां मौजूद लोगों ने तुरंट पुलिस और दमकल विभाग को सूचना दी पानी से ट्रक में लगी आग खोट बुझाने की भी कोशिश की गई दमकल विभाग की गाड़ी और पुलिस मौके पर पहुँची सबसे पहले ट्रक के अंदर फसे ड्राइवर को बाहर निकाला गया इस हादसे में ड्राइवर गंभी रूप से घायल हुआ है पुलिस ने फौरण उसे नजदी की अस्पताल पहुचा दिया वहीं दमकल विभाग ने कड़ी मशकत के बाद ट्रक में लगी आग को बुझाया पुलिस ने बताया कि ट्रक ड्राइवर को प्रात्मिक उप्चार के बाद जिल अस्पताल रेफर कर दिया गया है क्योंकि उसकी हालत काफी गंभीर है उन्होंने बताया कि ट्रक में लगी आग इतनी बयानक थी कि ड्राइवर को बाहर निकाल पाना काफी मुश्किल हो रहा था ट्रक से आग की लपेट में उपर उपर उठ रही थी पिली बंगग थानक के सब इंस्पेक्टर हरवन सिंग ने बताया कि ट्रक बठिन डाख से राजस्थान आ रहा था ड्राइवर के लापरवाहिस से यह हाथसा हुआ खालासी के शब को कबजे में लेकर पोस्ट मातं के लिए भीज दिया गया है साथी ट्रक ड्राइवर के खिलाफ मामला दर्च कर लिया गया है और जाज जारी है राजस्थान के हनुमान गड़ जिले में तेज रफतार ट्रक बीच रास्ते में पलड गया और उसमें अचानक से आग लग गई इस हादसे में ट्रक में बैठे खिलासी की जलकर मौत हो गए लेकिन पुलिस की सतरकता से ट्रक ड्राइवर को बचा लिया गया घटना पीली बंगा कस्पे की है पुलिस के अनुसर ट्रक ड्राइवर काफी नशे में था वह सूरतगर की तरफ जा रहा था तब ही अमर्पुरा रेलवे फाटा के पास ट्रक अनियंत्रेत होकर डिवाइडर को तोड़ते हुए पलट गया जैसे ही ट्रक पलटा उसमें आग लग गई ट्रक के अंदर ड्राइवर और खलासी बैठे थे आग इतनी भीशन थी कि अंदर बैठे खलासी की जिन्दा जलकर मौत हो गई वहां मौजूद लोगों ने तुरंत पुलिस और दमकल विभाग को सूचना दी पानी से ट्रक में लगी आग को बजाने की भी कोशश की वही ने दमकल विभाग ने कड़ी शकत के बाद ट्रक में लगी आग को बुझाया पुलिस ने बताया की ट्रक ड्राइवर को प्राथमी की उपचार के बाद जिलासपताल रएफर कर दिया गया है क्योंकि उसकी हालत काफ़ी गंभीर है उन्होंने बताया कि ट्रक में लगी आग इतनी भायानक थी कि ड्राइवर को बाहर निकाल पाना काफी मुश्किल रहा ट्रक से आग की लबतें उपर तक उठ रही थी पीली बंगा थाने के सब इंस्पेक्टर हर्बन ससिंग ने बताया कि ट्रक बठिंडा से राजस्थान आ रहा था ड्राइवर के लापर वाही से यहां अदसा हुआ खलासी के शब को कबज में लेकर कोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया थी साथ ही ट्रक ब्राइवर के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया गया जांच जारी है अब आप हमारे चैनल को आपकी मुबाइल फोन पर भी देख सकते हैं मुबाइल अप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS News TV एप डाउनल्योड करें इंस्टा, लिंक, ट्विटर, हाई, कूक, फेस्बुक और कई सोशल मीडिया की प्लेटफर्म्स पर भी माला चैनल उप लब्द है आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं आप हमारे चैनल को लाइब भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर पिलाल दर्शकों वक्तों चलाए एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश चोदुनिया की तमाम कबरे देखने के लिए बने रहे MNS News के साथ क्योंकि सच जरूरी है नमस्कार